5 reasons to watch Avatar The Way of Water पहला reason obviously movie के visuals Pandora के जंगलों की पहाडों की खुबसूरती आपने part 1 में देखी होगी लेकिन इस बार आप समंदर के अंदर की दुनिया देखोगे जिसे देख के सच में सुकून मिलता है पूरा पैसा यहीं पर वसुल हो जाएगा VFX and CGI पूरी movie VFX, CGI, facial motion capture जैसी और भी बहुत सारी innovative technique से बनी हुई है लेकिन काम इतना neat and clean है कि सब कुछ real लगता है यकिन करने का मन करता है, fake नहीं लगता है हर एक shot पर नहीं, हर एक frame पर महनत की गई है इसको सिर्फ render होने में बहुत ज़्यादा time लगता था इनको इसके उपर अलग सिक वीडियो आएगा Actors के performances सभी actors का काम up to the mark है ऐसे projects के अंदर actors को acting के अलावा timings और coordination के उपर बहुत ज़्यादा focus करना पड़ता है क्योंकि आज पास की दुनिया, creatures, situations ऐसी होती नहीं है shoot के time पर जैसी movie में हमें दिखती है बहुत कुछ सिर्फ assume करके actor react करना पड़ता है चौथा strong reason है direction James Cameron के direction में बनी हुई masterpiece movies हम पहले भी देख चुके है बाप level का direction होता है इनका ये दुनिया जानती है भाई साब का vision बहुत ही clear रहता है कि मुझे exactly audience को दिखाना क्या है movie के हर एक second को वो बहुत ही खास magical बना देते है last but not least movie का message अवतार part 1, part 2 दोनों movies एक तरह से बड़ा तमाचा है हम इंसानों के लिए nature और इंसानों के बीच में जग छिड़ी हुई है जिसमें इंसान को हर बार लगता है कि मेरी जीत हो रही है लेकिन वो समझता नहीं है कि मेरी जीत में ही मेरी हार है अवतार के दोनों पार्ट यह कहना चाहते है कि इंसान को कुद्रत के संतुलन की कभी न पड़ी थी न पड़ी है हम भूल जाते हैं कि हम उसी तराजू पर बैठे हुए है जिसका बैलेंस हम बिगाड रहे हैं जिसकी सजा आजकल हम भुगत भी रहे हैं और आने वाले जनरेशन को कैसे कैसे दिन देखने पड़ेंगे हमारी इन डल्टियों की वज़े से इसके बारे में हमको कोई अंदाजा में दिया हुआ है सीव सुन इन नेक्स वीडियो बाय टेकर एंट जाए हैं